Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर 8 है। अगर अभी तक आप लोगों ने प्रीवियस पार्ट्स नहीं देखे हैं then पहले आप वो देख लीजिए। साथ ही दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था ली सियोल काफ़ी ज़्यादा रो रही थी क्योंकि अब वो उसकी मॉम की फैमिली की मेंबर नहीं रही है और उसकी रोने की आवाज़ें बाहर से पार्क भी सुन रहा था, उसे भी अच्छा नहीं लग रहा था। नेक्स्ट मॉर्निंग पार्क जाता है सियोल को उठाने के लिए तो वो पहले से जगी हुई थी, शायद वो पूरी रात सोई ही नहीं थी। पार्क सियोल से उसके नेक्स्ट लेसन के लिए चलने के लिए कहता है। सियोल अचानक से उठ के जाने लगती है। पार्क कहता है कहाँ जा रही हो? सियोल कहती है चलो चल के पढ़ना नहीं है क्या? तो अब आगे पार्क सियोल को पढ़ाने लगा था और सियोल काफ़ी मेहनत करके पढ़ भी रही थी और वो इंटरव्यू की प्रिपरेशन भी साथ में कर रही थी। आगे पार्क सियोल को बताता है उसके अडॉप्टेड फादर ने भी एक कॉन आर्टिस्ट वाला काम किया था। सियोल को इस बात पर विश्वास नहीं हो रहा था, लेकिन पार्क उससे कहता है तुम दोनों में से एक चीज़ चुन लो कि तुम अपने कौन से फादर को बचाना चाहती हो। सियोल को कुछ अभी समझ में नहीं आता। इतने में ही उसे ड्रेस चूज़ करने के लिए जाना था प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए। जब वो वहाँ पे पहुँचती है तो युनचो वहाँ पे मौजूद थी क्योंकि वो अब रॉयल पैलेस की डायरेक्टर जो है। खैर यहाँ पे सियोल को प्रिंसेस वाला ट्रीटमेंट मिल रहा था जो कि युनचो को बर्दाश्त नहीं हो रहा था, इसलिए वो उसे लेके जाती है उसकी ड्रेस चूज़ कराने के लिए और वहाँ जाकर के वो उससे बोल रही थी कि तुम्हें तो ये सारी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही होंगी, इंजॉय कर लो जब तक ये हैं। सियोल कहती है क्या मतलब है? युनचो उससे कहती है सिर्फ चेयरमैन तुम्हारी साइड पे हैं, तुम्हें क्या लगता है उनके जाने के बाद तुम्हारी पोजीशन रहेगी? तुम्हें तुम्हारी औकात पब्लिक फोटो में ही पता चल जाएगी। युनजो तो साफ साफ प्रिंसेस को धमकी दे रही थी। सियोल के कुछ कहने से पहले ही उसकी ड्रेस के लिए वहाँ पे लोग आ जाते हैं, तब उसे ट्रायल के लिए जाना पड़ता है। तो ड्रेसेस ट्राई करने के बाद जब सियोल वापस आती है तो पार्क उसे देखता रह गया था। खैर इसके बाद ये लोग डिसाइड कर रहे थे कि सियोल क्या पहनेगी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर। तब यहाँ पे युनजो रह रह करके ली सियोल को ताने कस रही थी कि वो एक ऑर्फनेज है और अब वो प्रिंसेस बनने जा रही है। वो उसके डैड के बारे में भी बोल रही थी। सियोल ये सुन के काफ़ी ज़्यादा उदास हो रही थी। वहीं पार्क उसे भी ये सब कुछ बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था और सियोल के लिए भी बुरा लग रहा था। आगे सियोल काफ़ी उदास होकर पैलेस वापस आती है। तब पार्क उसे रोक के कह रहा था भले ये पैलेस हेवन हो लेकिन इस समय तुम्हें यह लग रहा है आज जो कुछ भी हुआ ऐसे ही अटैक तुम्हारे ऊपर और भी होंगे, तो तुम्हें इसके लिए पहले से प्रिपेयर रहना होगा क्योंकि कोई भी तुम्हें प्रोटेक्ट नहीं करने वाला है। सियोल कहती है चिंता मत करो, उसे आदत है क्योंकि वो एक अनाथ थी। खैर अब आगे पार्क सियोल के बारे में ही सोच के परेशान हो रहा था। इतने में उसे न्यूज़ मिलती है कि सियोल गायब है और वो प्रिंसेस को हर जगह ढूंढने लगा था। तो वही सियोल वो एंटीक कार के अंदर बैठी हुई थी और ड्रामा देख करके चिल्ला रही थी, युनजो मैं तुझे देख लूंगी, पार्क ह्योंग तेरी तो खैर नहीं। पार्क ने सियोल को ये सब करते हुए देख लिया था। वो भी गाड़ी के अंदर घुस जाता है और फिर कहता है आखिर किसकी खैर नहीं। सियोल उसे फोन छीनने लगती है। पार्क कहता है पूरा पैलेस तुम्हें ढूंढ रहा है और तुम यहाँ बैठ के ड्रामा देख रही हो। सियोल कहती है ड्रामा से सीख रही हूँ कि प्रिंसेस कैसे बनते हैं क्योंकि यहाँ पे मेरे बहुत सारे दुश्मन हैं। पार्क कहता है और उन सब दुश्मनों में सबसे ज्यादा हैंडसम दुश्मन मैं ही हूँ। सियोल कहती है मुझे बकवास नहीं करनी। वो जाने लगती है लेकिन उसका गेट खुल ही नहीं रहा था।
पार्क कहता है वो जाने उसे तब तक नहीं देगा जब तक वो बताएगी नहीं कि वो सबसे हैंडसम दुश्मन है या फिर नहीं। अब सियोल बताने को तैयार नहीं थी और पार्क उसे जाने नहीं दे रहा था। इतने में ही उसे ढूंढती हुई लेडी होंग और लेडी शिन यहाँ पे पहुंच जाती हैं। फिर ये दोनों लोग ऐसी एक्टिंग करने लगे थे जैसे पार्क उसे गाड़ी चलाना सिखा रहा है। अब आगे सियोल पार्क के लिए दूध लेके जाती है और उससे कहती है फटाफट से एक बारी में इसे पी जाओ। पार्क कहता है तो तुमने अब ये तरीका निकाला है अपने दुश्मनों से बचने का, इसके अंदर पॉइजन मिला के लाई हो। सियोल कहती है ऐसा कुछ भी नहीं है। पार्क कहता है पहले तो तुम ये ड्रामा देखना बंद करो और मुझे अभी भी इसमें शक है। सियोल कहती है ठीक है फिर मैं ले जाती हूँ। पर पार्क उससे दूध ले लेता है और उसके जाने के बाद दूध पीते हुए हंस रहा था। अब नेक्स्ट डे पार्क से मिलने के लिए प्रेसिडेंट आते हैं और वो उससे कहते हैं तुम ये अपना फेक इंस्ट्रक्टर वाला रोल कुछ ज़्यादा ही अच्छे से नहीं निभा रहे हो, अगर ऐसे ही चलता रहा तो वो प्रिंसेस तुमसे तुम्हारा सब कुछ छीन लेगी। पार्क इनसे कहता है आप प्रेस कॉन्फ्रेंस तक वेट कीजिए, मतलब ये लोग कुछ प्लान कर रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ युंजो को पता चल जाता है कल रात पार्क और सियोल दोनों साथ में कार में थे, तो बस बदला लेने के लिए वो सियोल को ले जाती है मसाज के लिए और मसाज कम सियोल की हड्डियां ज़्यादा तोड़वा रही थी। सियोल कह रही थी आखिर वो उसके साथ ऐसा क्यों कर रही है, क्या वो किसी बात का रिवेंज लेना चाहती है। इस जेलिस आंटी ने ली सियोल की तो बुरी हालत कर दी थी और तो और उसका हेयर स्टाइल भी अपने जैसा करवा लिया था। सियोल कहती है आखिर प्रेस कॉन्फ्रेंस के नाम पे तुम मेरे साथ करना क्या चाहती हो। तभी युंजो सबको बाहर भेजती है और फिर सियोल से काफी डराने धमकाने वाले मूड में बात कर रही थी। सियोल कहती है तुम तो वाकई काफी ज्यादा डरावनी हो, पर जब तुम्हें मैं इतनी ही नापसंद थी तो तुमने ये डायरेक्टर की ड्यूटी क्यों ली। तो युंजो उससे बोलती है क्योंकि अगर चेयरमैन को कुछ हो गया तो ये सब कुछ मैं ही तो संभालूंगी और फिर सब कुछ ये प्रिंसेस का ड्रामा यहीं पे खत्म हो जाएगा। सियोल कहती है कितनी डरावनी हो, कुछ तो शर्म करो, उस पर्सन के दादाजी के बारे में बात कर रही हो जिससे तुम शादी करना चाहती हो। युंजो कहती है तुम क्या चेयरमैन को जाके ये सब कुछ बताने वाली हो, अगर हिम्मत है तो जाके बता दो। यहाँ से युंजो जाने लगती है, तब सियोल उसे रोकती है, कहती है देखो मुझे तुमसे डर लग रहा है इसलिए शॉर्ट में कुछ बोलूंगी। और उसके बाद लेक्चर देने लगती है। युंजो से याद दिलाती है तुमने कहा था शॉर्ट में बोलोगी। तब सियोल कहती है देखो मुझे कोई भी रिग्रेट नहीं है, अब मैं प्रिंसेस बनूंगी। अब आगे सियोल घर पे वापस आती है, तब उससे मिलने के लिए उसकी मॉम और बहन आए थे। सियोल उनसे मिलके काफी खुश होती है और वो उन्हें काफी सारे गिफ्ट्स भी देती है। फिलहाल तो ये लोग खुश थे, लेकिन आगे पार्क इन लोगों को बताता है कि सियोल के अडॉप्टेड फादर ने किंग के नकली लेटर को बेचने की कोशिश की थी और वो पकड़े गए थे। आंटी कहती है आखिर तुम ये सब कुछ क्यों पूछ रहे हो। सियोल भी मना कर दिया ऐसे सवाल पूछने से। डैन कहती है आखिर इस सब का मतलब क्या है। तो पार्क उन्हें बताता है हम ये सारी चीज़ें आगे आने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस में ही बताने वाले हैं। सियोल मना कर रही थी, लेकिन पार्क बोलता है आप कभी प्रिंसेस की फैमिली हुआ करते थे इसलिए ये बताना ज़रूरी है। अब आगे डैन काफ़ी गुस्से में थी और सियोल उसे समझाने की कोशिश कर रही थी। तब डैन उससे बोलती है तुझे सब चीज़ें आसानी से मिल गई हैं तो तू अब हमें चैन से जीने क्यों नहीं दे रही है। अगर डैड ने ऐसा कुछ किया है ये सबके सामने आ जाएगा तो तुझे पता है कि मेरे ऊपर कितना बुरा इफेक्ट पड़ेगा और अब तो तू हमारी फैमिली भी नहीं है, तो हमें तंग करना बंद कर। सियोल कहती है ऐसा वो कुछ भी नहीं होने देगी। और अब इसके बाद वो पार्क के सामने जाकर के कहती है कि आखिर हिम्मत कैसे हुई मेरी फैमिली के साथ ऐसे बिहेव करने की, आखिर तुम क्या करना चाहते हो। पार्क कहता है मैं तुम्हारी हेल्प कर रहा हूँ तुम्हें प्रिंसेस बनाने में, इस तरीके से ही हम तुम्हारे रियल फादर के ऊपर इल्ज़ाम जो लगे हैं उन्हें क्लियर कर सकते हैं। सियोल कहती है बिल्कुल भी नहीं, ये मेथड बिल्कुल गलत है। पार्क कहता है तुम कितनी ज़्यादा सेल्फिश हो, तुम्हारी वजह से मैं अपना सब कुछ खोने वाला हूँ और तुम एक भी चीज़ को सेक्रीफाइस नहीं कर सकती हो। सियोल कहती है बिल्कुल भी नहीं, वो अपनी फैमिली को कभी भी हर्ट नहीं कर सकती है। अब आगे सियोल परेशानी में अपने प्रोफेसर को ही याद करके बुला लेती है और वो जुंगबो से कह रही थी कि वो उसकी हेल्प करे उसके डैड के ऊपर लगे हुए इल्ज़ाम मिटाने में। जुंगबो मान जाता है क्योंकि उसने इस चीज़ के ऊपर काफ़ी रिसर्च की है और वो सियोल से कहता है क्या वो रॉयल पाउच जिसके बारे में मैं पढ़ा रहा था वो तुम्हारे पास है, क्योंकि अकॉर्डिंग टू हिस्ट्री वो तुम्हारे पास ही होना चाहिए। सियोल कहती है नहीं उसके पास तो नहीं है और उसे याद नहीं है, अगर होगा भी तो शायद खो गया होगा। खैर वो जुंगबो से साथ में लंच करने के लिए कहती है। तो वहीं दूसरी तरफ युंजो और पार्क साथ में लंच कर रहे थे, जहाँ पे पार्क बिल्कुल भी खुश नजर नहीं आ रहा था। इतने में वहाँ पे प्रिंसेस और जुंगबो भी पहुंच जाते हैं और सियोल ने यहाँ देख के जुंगबो से उसके साथ रूम में चलने के लिए कहती है। तब पार्क कहता है प्रिंसेस के रूम में कोई भी ऐसे ही लड़का एंट्री नहीं ले सकता है। तब जुंगबो बोलता है कोई बात नहीं सियोल, हम यहीं बैठ के खाएंगे। तो अब चारों साथ बैठ के खा रहे थे और सियोल से मीट कट करने में प्रॉब्लम हो रही थी, इसलिए पार्क उससे बोलता है क्या तुम ऐसे ही खाओगी? सियोल बोलती है क्या तुम्हें कोई दिक्कत है? तब जुंगबो उसकी प्लेट ले लेता है और उसे कट करके देने लगा था। तो युंजो को जेलसी हो रही थी, वो बोलती है क्या प्रोफेसर साहब सबके लिए ही ऐसे मीट कट करके देते हैं? जुंगबो कहता है उसकी पर्सनैलिटी ही ऐसी है। तो पार्क अपनी प्लेट भी आगे कर देता है कट करवाने के लिए। अब सियोल उसकी प्लेट साइड करके कहती है प्रोफेसर तुम्हारे लिए कट नहीं करेंगे। चारों के बीच में जेलेसी साफ नजर आ रही थी और इसी बीच में बातों से फाइटिंग भी स्टार्ट हो जाती है। पार्क तो जुंगबो से कहता है ली सियोल प्रिंसेस बन गई है इसीलिए वो उसकी इतनी चिंता कर रहा है। तो सियोल बोलती है नहीं, प्रोफेसर हमेशा से उसकी चिंता करते थे और आज मैंने ही प्रोफेसर को यहाँ पे बुलाया है क्योंकि मैं मेरे डैड के केस में उनसे हेल्प ले रही हूँ। तब पार्क कहता है कि फ़ोन पे भी बात हो सकती थी, एक स्ट्रेंजर को यहाँ बुलाने की क्या ज़रूरत थी। तब जुंगबो बोलता है वो सियोल के बुलाने पे यहाँ पे नहीं आया है, एक्चुअली में उसकी अपॉइंटमेंट है, वो भी चेयरमैन के साथ। ये जान के तीनों लोग ही हैरान हो जाते हैं। आगे पता चलता है चेयरमैन ने जुंगबो को सियोल के पास भेजा था ये मालूम करने के लिए क्या उसके पास रॉयल पैकेट है या फिर नहीं। तो जुंगबो ने बता देता है कि सियोल के पास वो पैकेट नहीं है। तब ये लोग बात कर रहे थे कि हमें उस पैकेट को ढूंढना होगा क्योंकि अगर ये पब्लिक को पता चल गया तो सियोल के लिए मुसीबत खड़ी हो जाएगी। आगे जुंगबो यहाँ पे डायरेक्टर की पोजीशन को भी एक्सेप्ट कर लेता है। आगे बाहर आने पे सियोल से पूछ रही थी आखिर क्या हुआ है। तब जुंगबो उसे बता देता है कि अब से वो रोज़ उसे देखने को मिलेगा क्योंकि उसने यहाँ पे डायरेक्टर की पोस्ट को एक्सेप्ट कर लिया है। सियोल काफ़ी खुश होने लगती है। तभी यहाँ पे पार्क आ जाता है और जुंगबो से बोलता है क्या तुम्हारी कार चल नहीं रही है जो तुम अभी तक यहाँ से गए नहीं हो? सियोल कहती है पार्क से आखिर तुम्हें क्या दिक्कत है? तभी पार्क उससे कहता है चलिए प्रिंसेस आपके लेसन का टाइम हो रहा है। अब जुंगबो से जाने के लिए कहता है। इसके बाद जब वो खुद जा रहा था तब युंजो से रोक के बात करने के लिए कहती है, पर जुंगबो बोलता है अब उनके पास बात करने के लिए कुछ भी नहीं बचा है, वो वहाँ से चला जाता है। आगे सियोल उसी कार में थी और अपनी मॉम को कॉल करके बता रही थी कि वो डैड के खिलाफ कुछ भी न्यूज़ नहीं चलने देगी। इतने में ही वहाँ पे पार्क और युंजो आ जाते हैं तो वो उसी कार में ही दबकने लगती है। युंजो यहाँ पे कार के बारे में ही बात करने के लिए आई थी कि इसका गेट का लॉक किसने तोड़ा है। तब पार्क कह देता है कि ये गलती उसने की है। तब युंजो कहती है मुझे तो लगा था कि ये काम सियोल का है। पार्क कहता है आखिर क्यों लगा? युंजो कहती है क्योंकि वही है जो कि ऐसी हरकतें करती रहती है।
सियोल सब कुछ सुन रही थी। पार्क युंजो से कहता है कि सियोल अकेली है इतने बड़े महल में, इसीलिए वो ये सब कुछ करती है क्योंकि यहाँ पे उसका कोई भी अपना नहीं है। वो सियोल के बारे में इतना अच्छा बोल रहा था तो युंजो से बर्दाश्त कहाँ होता है। वो कहती है ओपा आप तो सियोल के बारे में ऐसा सोचते हैं, पर वो लड़की कह रही थी कि उसे कोई भी रिग्रेट नहीं है कि आपके साथ क्या हो रहा है। पार्क कहता है ऐसी बात है तो अच्छा है, अब मैं भी उसके बारे में बुरा फील नहीं करूंगा। ये सभी बातें सियोल ने सुन ली थी। इसके बाद पार्क को देखने को मिलता है सियोल ठंड में बैठ के उसके डैड के खिलाफ जितनी भी न्यूज़ थी उन्हें चला रही थी। फिर आगे पार्क सियोल के बारे में ये सब कुछ सोच रहा था। वहीं दूसरे दिन आंटी जैन से कह रही थी कि सियोल ने कहा है कि वो उसके डैड के खिलाफ कोई भी न्यूज़ नहीं चलने देगी, इसलिए तुम जाओ, उसके लिए जो पेस्ट्रीज बनाई है मैंने ये दे के आओ। डैन पेस्ट्रीज लेके निकलती तो है, लेकिन उसने वो बस स्टैंड पे ही फेंक दी थी। और वो महल में सियोल से मिलने के लिए गई थी, लेकिन उससे युंचो मिलती है और डैन का टशन देख करके युंचो से काफ़ी ताने देती है कि अब तो तुम सियोल की बहन भी नहीं हो तो इतने तेवर कहाँ से दिखा रही हो। सब कुछ इसलिए था क्योंकि डैन ने उसके कार्ड का रिप्लाई नहीं दिया था कॉल करके। अब आगे सियोल को प्रिंसेस की तरह रेडी होते हुए डैन देख लेती है और वो काफी जेलस हो रही थी। वहीं पार्क को एक पर्सन का कॉल आता है कि वो ली सियोल के डैड के बारे में सब कुछ जानता है और काफी बार कॉल भी कर चुका है ये बताने के लिए। तो अब पार्क सेक्रेटरी के पास जाकर के ये सब कुछ पूछ रहा था कि आखिर इतनी बार कॉल आई थी तो उसे क्यों नहीं बताई गई। तब सेक्रेटरी कहते हैं मैं तुमसे ये सब कुछ छुपाना चाहता था। पार्क कहते हैं आखिर क्यों? तब सेक्रेटरी बोलते हैं क्योंकि अगर तुम्हें इस बारे में पता चलता तो तुम्हारे डैड की सच्चाई तुम्हारे सामने बदल जाती। पार्क को कुछ समझ नहीं आ रहा था और सेक्रेटरी उससे बोलते हैं तुम्हारे लिए तुम्हारे डैड दुनिया के सबसे अच्छे इंसान थे, लेकिन किसी के लिए वो इतने बुरे थे कि उसे अपनी ज़िंदगी पूरे डर में उनकी वजह से काटनी पड़ी। तो फ्लैशबैक का सीन दिखाया जाता है। पार्क के डैड ने लिटिल ली सियोल को किडनैप कर लिया था और जब उसके डैड उसे छुड़ाने के लिए आए थे तो वो उन्हें धमकी देते हैं कि मेरे डैड के सामने तुम दिख मत जाना वरना मैं तुम्हारी बेटी को मार दूंगा और तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। अब सियोल के डैड को जब उनकी बेटी को मारने की धमकी मिली तो वो सियोल को लेके वहां से जा रहे थे। तभी वहां पे पार्क भी आता है और बचपन में उसने सियोल को देखा था, पर प्रेजेंट में पार्क ये रियलिटी एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं था कि उसके फादर इतने बुरे इंसान कैसे हो सकते हैं। वो कहता है आप ये सब कुछ झूठ बोल रहे हैं ताकि आप उस लड़की को प्रिंसेस बना सके। तब सेक्रेटरी बोलते हैं मुझे लगा तुम्हें तो ये इंसिडेंट याद होगा। पार्क चिल्ला के कहता है नहीं, उसे कुछ भी याद नहीं है, उसके डैड ऐसा नहीं कर सकते। पार्क सेक्रेटरी को बाहर भेज देता है और वो काफ़ी ज़्यादा गुस्से में था, उसे यकीन ही नहीं हो रहा था। अब आगे सियोल आती है पार्क के पास ये पूछते हुए क्या तुम्हें वो इंसान मिल चुका है जो मेरे डैड के बारे में जानता है। तो सियोल के इसी सवाल पे ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है then video को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।